नमस्कार, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज के कक्षा में हम वर्ग दो के गणित के पाठ घटाव यानी सब्ट्रैक्शन के बारे में चर्चा करेंगे। पहले इससे पिछले क्लास में हमने घटाव की अवधारणा को समझा था। आज हम उससे आगे चलेंगे और दो अंकों वाली संख्याओं का घटाव कैसे किया जाता है बिना हासिल वाला, इसे सीखेंगे। यहां हम कुछ उदाहरण लेते हैं। पहला हमारा उदाहरण है पंद्रह घटाव तेरह, फिफ्टीन माइनस थर्टीन। इसे हम किस तरह से घटाते हैं और इसका क्या अर्थ है। हम जानते हैं कि इसे हम कहते हैं इधर ये इकाई और ये दहाई। तो पंद्रह में हम देखेंगे कि इकाई में पांच है और दहाई में एक है और इससे घटाना है तेरह, और तेरह में इकाई है तीन और दहाई है एक। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि दहाई का अर्थ क्या होता है। इकाई का अर्थ हो गया एक, ये एक खुले हुए जो होते हैं वो इकाई होते हैं, है ना। ये नौ तक हो सकते हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ। जहां दस होता है तो वो एक समूह हो जाता है जिसे हम दहाई कहते हैं। तो इस उदाहरण के सहायता से अब हम समझेंगे और स्पष्ट हो जाएगा। तो पंद्रह से तेरह घटाना है तो हम पहले पंद्रह लेते हैं। हम कमाचियों की सहायता से समझते हैं। पांच इकाई है तो हमारे पास ये देखिए कमाची हो गए पांच, एक दो तीन चार पांच। दहाई में एक है तो ये दस कमाचियों का एक बंडल हो गया, इसे हम कहेंगे एक दहाई। अर्थात एक बंडल है वो दस का समूह है, दहाई का अर्थ हो गया दस का समूह है। अब ये हमारा पंद्रह हो गया, ये एक दहाई हो गया और ये पांच इकाई हो गया। हमको इसमें से तेरह घटाना है, अर्थात इकाई से हमें हटाना है आ, तीन, एक दो तीन, इकाई से हमने तीन हटा दिया। अब दहाई से एक घटाना है तो ये एक घटा दिए, तो हमारे पास क्या बच गया, दो। अर्थात पंद्रह से तेरह हमने घटाया तो ये हो गया दो।
दहाई में हमारा देखे थे एक था दहाई और एक हमने उससे घटा दिया तो हमारा बच गया शून्य। इस तरह की गतिविधि को आप स्वयं करें। आपके पास कमाची भी हो सकता है, कमाची से करें। आ, माचिस की तिल्लियाँ तो अवश्य आपके घर में होंगी, उसके आप समूह बना लें, दहाई दस दस के बंडल बना लें और उसके बाद इसे करें। हम एक और उदाहरण देखते हैं। यह है पैंतीस घटाओ बारह। तो यहाँ इकाई में है पाँच और दहाई में है तीन, और ये घटाना है इकाई में दो और दहाई में एक। तो इसे फिर हम बंडल की सहायता से समझते हैं। इस बार हमने ये टूथपिक का बंडल लिया है पाँच, एक दो तीन, आ, तीन है सॉरी, ये तीन बंडल हमारा दहाई हो गया और इकाई में कितने हैं पाँच, एक दो तीन चार पाँच। तो ये देखें तीन दहाई तो दस दस के तीन बंडल हो गए और इकाई में ये आ, पाँच हो गए, एक दो तीन चार पाँच। इस गतिविधि को आप भी करें हमारे साथ साथ। आप माचिस की तिलियाँ ले लें, उसके आप बंडल बना लें। तो ये हमारा हो गया पैंतीस, तीन दहाई और पाँच इकाई। इसमें से हमें घटाना है बारह। बारह यानी इकाई में दो घटाना है और दहाई में एक। तो पहले हम इकाई के घटा देते हैं दो, ये दो हमने हटा दिया। अब दहाई में कितना हमें घटाना है एक। तो बारह में इकाई में हमने दो घटा दिया और दहाई में एक घटाना है तो एक बंडल हमने हटा दिया। तो अब हमारे पास क्या बच गया, इकाई में एक दो तीन और दहाई में दो, दहाई के ये दो बंडल, दस दस के दो बंडल। तो हमारा क्या आ गया, इकाई में आ, तीन और दहाई में दो। अब दो अंकीय घटाव, दो अंकीय संख्याओं के घटाव के कुछ उदाहरण देखते हैं।
ये पहला हमने लिया है तिरसठ घटाओ बारह। तो यहाँ इकाई में है, इकाई में तीन है और दहाई में छह है, और इकाई में हमें घटाना है दो, दहाई में एक। तो अभी हमने देखा था और इससे पूर्व क्लास में भी हमने देखा था, ये तीन से अगर दो घटाते हैं तो हमारा आएगा एक, और दहाई छह से एक घटाएंगे तो हमारा आ जाएगा पांच। इसे आ, माचिस के तिल्लियों के बंडल की सहायता से भी आप और ज्यादा समझ सकते हैं। अब एक और देखते हैं, तिरपन घटाओ बयालीस। तो यहां इकाई है तीन और दहाई है पांच, और इससे घटाना है बयालीस, इकाई में दो और दहाई में चार। तो तीन से दो घटे हमारे आ गए एक, और पांच से चार घटे तो एक। अब यहां है अठहत्तर घटाओ तैंतालीस, तो आठ से तीन घटेंगे तो कितने होंगे, आप घटा के देखें। ये उंगलियों की सहायता से भी ये इकाई वाले को हम घटा सकते हैं। ये हमारे आठ हो गए और ये हमने तीन घटा दिए तो हमारे बच गए पांच। अब ये सात से चार, ये सात बंडल से चार बंडल घटाना है, तो ये हम मान ले रहे हैं ये हमारा सात बंडल है और इसमें से चार घटाना है, तो ये हमने चार घटा दिया तो बच गया तीन। अब यहां निन्यानवे से सैंतीस घटाना है, तो नौ से सात अगर घटाएंगे तो ये इकाई है तो ये हमारा नौ है, और नौ में से हम सात घटाते हैं, पांच छह सात, बच गए कितने, दो। और दहाई में नौ है यानी नौ बंडल, नौ बंडल से अगर तीन बंडल हम घटाएंगे तो कितना आएगा, आप अंदाज लगाइए, अनुमान लगाइए, ये होगा छह। तो आज की कक्षा में जो हमने समझा सीखा, दो अंकी दो अंकीय संख्याओं का घटाव, वह भी बिना हासिल का। आशा है कि यह आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अब अगली कक्षा में हम दो अंकीय संख्याओं का घटाव सीखेंगे, हासिल वाला, जिसमें हासिल लिया जाता है। इस बीच आप अपने पुस्तक के अभ्यास के प्रश्नों को बनाएं और जहां दिक्कत होती है वो आप बंडल वाली सहायता, है ना, आप माचिस की तिलियों के बंडल बना लें और उसकी सहायता से फिर उसे हल करें। और जब ये प्रैक्टिस आपका हो जाएगा तो आप बगैर बंडल बनाए स्वयं से आप घटाव कर लेंगे। धन्यवाद।